हेलो फ्रेंड, मैं Nishit Kumar Patel, adviser of CareImmigrationAndVisaServices, associated with Matrix Immigration and Visa Services. एक दफ़ा फिर हम आपके सामने आज एक बहुत ही अच्छा वीडियो लेके प्रेजेंट हुए हैं। जैसे इसका टॉपिक है कनाडा सितंबर 21 या Jan-22, फंस गए क्या, क्या करें, कैसे निकले, क्यों? क्योंकि ये बहुत ही अच्छा वीडियो रहेगा जो बच्चे कनाडा जाना चाहते हैं या फिर जिन बच्चों ने सितंबर 21 के लिए अपनी फ़ीस पेमेंट कर दी है, जिन बच्चों का मेडिकल हुआ है, जिनका Biometric बाकी है, जिन बच्चों का फाइनल ईयर का मार्कशीट बाकी है, वो सारे स्टूडेंट्स, उनके पेरेंट्स और उनके एजेंट सब कंफ्यूज रहते हैं। तो मेरा ये वीडियो आपको वो इन्फॉर्मेशन देगा कि उसमें से कैसे निकले या फिर कौन से बच्चे को Jan-22 के लिए अप्लाई करना चाहिए या Jan-22 intake के लिए डिफर करना चाहिए। ठीक है, तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिएगा। ठीक है, तो जैसा मैंने बोला तो हम चलो इस पर टॉपिक पे आ जाते हैं। कौन से स्टूडेंट्स जो सितंबर 21 इंटेक के लिए जाना चाहते हैं उनको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये वाले स्टूडेंट्स जो होंगे उनको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है सितंबर 21 के लिए। कौन से? जिसका मेडिकल टेस्ट ख़त्म हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अपना मेडिकल टेस्ट एक साल के अंदर कभी भी किया है, यस, 1 ईयर उसका वैलिडिटी होता है, तो एक साल में कभी भी अगर आपने कनाडा का मेडिकल टेस्ट किया है तो दूसरी दफ़ा आपको करने की ज़रूरत नहीं है। उन लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे नंबर पे आते हैं जो बच्चे जिनकी कोई मार्कशीट्स, सर्टिफिकेट्स या एग्जाम्स इंडिया में पेंडिंग नहीं है, मतलब उनके पास अपनी फाइनल ईयर की मार्कशीट्स या सर्टिफिकेट्स आ चुका है, तो उनको भी टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। उसके साथ में जी हाँ दोस्तों, अनकंडीशनल एलओ, इस पर खास आप ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास एलओए है, एलओए यानी ऑफर लेटर, एलओए यानी आपका एडमिशन लेटर कनाडा का, वो अनकंडीशनल ही होना चाहिए। ठीक है, अगर वो अनकंडीशनल नहीं है तो आप केयर इमिग्रेशन की टीम को भी पूछ सकते हो कि अन-, अन-, अनकंडीशनल एलओए कैसे लिया जाता है, या फिर आप अपने एजेंट को भी पूछ सकते हो, या फिर आप खुद ही अपना जो ऑफर लेटर होता है उसको ज़रा गौर से पढ़िएगा तो उसके अंदर लिखा हुआ आएगा कंडीशंस, उसके अंदर आएगा एनए, मतलब उसका कोई कंडीशन नहीं है, तो वो ऑफर लेटर को कहा जाता है अनकंडीशनल। अगर आपका कोई मार्कशीट्स या आपका IELTS का सर्टिफिकेट आ-, आपको आगे भेजना बाकी होगा तो जो ऑफर लेटर है उसके अंदर कंडीशन के अंदर वो चीज़ मेंशन होगी। जी हाँ, वो चीज़ मेंशन होगी। IELTS आपको सबमिट करना है, फाइनल ईयर का मार्कशीट्स या डिग्री सर्टिफिकेट सबमिट करना है, तो वो लेटर को आप अनकंडीशनल एलओए नहीं बोल सकते, उसको कंडीशन एलओए बोला जाता है। तो कंडीशन जो एलओए होता है उस पर आप Canadavisa की फाइल नहीं रख सकते।
अगर रख दी आपने तो आपका वीज़ा रिफ्यूज होने का चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो आप ये खास ध्यान रखिएगा कि आपका जो एलओए है वो अनकंडीशनल होना चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे अगर आपने ट्यूशन फीस पेड कर दी है, चाहे आपने फर्स्ट सेम की भरी हो या फर्स्ट ईयर की, अगर आप नॉन एसडीएस में जाते हैं, नॉन एसडीएस, ठीक है, तो आप एक सेमेस्टर की फीस भरेंगे। अगर आपको एसडीएस में जाना है तो आप वन ईयर की फी भरेंगे, ठीक है। तो कोई भी हो, आपने फर्स्ट सेम की फी भरी है, पूरे साल की फी भरी है, वो उसकी रिसिप्ट्स आपके पास होनी चाहिए। GIC, guaranteed investment certificate, GIC paid होना चाहिए। साथ में Biometric, जी हाँ दोस्तों, आपका Biometric भी डन होना चाहिए। तो ये जो चीज़ जिसके पास सारी ख़त्म है, ठीक है, उनको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हम उनको बोलते हैं अपनी तरफ से कि you are hundred percent happy because you are going to September twenty one. Yes, जी हाँ, आपका ये सारा प्रोफाइल अच्छी तरह रहा तो आपका सितंबर 21 का वीज़ा जरूर आ जाएगा, ठीक है। फिर भी हम सजेस्ट क्या करते हैं उन दोस्तों को, उन स्टूडेंट्स को हम ये सजेस्ट करना चाहते हैं कि आप इंडिया में से कोई भी पार्ट में हो, आप चाहे दिल्ली हो या पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गोवा, साउथ में कहीं पर भी हो, लेकिन आप वैक्सीनेशंस का फर्स्ट एंड सेकंड डोज जरूर लीजिएगा। ये वैक्सीनेशन कौन सी लेनी है आपको और कौन सी वैक्सीनेशन ही कनाडा में चलेगी, इसके लिए हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। अगर आपने वो लिंक नहीं देखी है और आप सितंबर के लिए कनाडा जाना चाहते हो तो वो लिंक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको पता चलेगा कि कौन सी वैक्सीन वहाँ पे वैलिड है और कौन सी वैक्सीन वैलिड नहीं है, ठीक है। तो ये आपका रहेगा पूरा वैक्सीनेशन का, ठीक है। और आप फाइल कभी भी सबमिट कर सकते हो, अपनी अपनी फाइल आप कभी भी जीसीकी में डाल सकते हो। तो ये बच्चों को जिनके पास ये ख़त्म है, ये ज़रूर सितंबर 21 हो सकता है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम अपनी तरफ से कहते हैं। तो आगे क्या होगा, तो चलो हम वीडियो को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। यस, तो चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो अभी बहुत से स्टूडेंट्स या पेरेंट्स बोलेंगे कि निशित भाई हमारे पास कोई मार्कशीट पेंडिंग नहीं है, सर्टिफिकेट्स या इंडिया में कोई एग्जाम्स हमारी पेंडिंग नहीं है, हमारे पास अनकंडीशनल भी एलओए है, हमारे पास ट्यूशन भी, भी पेड है ऑलरेडी, और हमारे पास उसकी रिसिप्ट भी, इसकी रिसिप्ट्स भी हमारे पास आ चुकी है, हमारे पास जीआईसी का भी सर्टिफिकेट्स ऑलरेडी है, ठीक है। लेकिन सिर्फ ज़्यादातर बच्चों का ये दोनों चीज़ पेंडिंग है, ठीक है, मेडिकल टेस्ट और Biometric, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ आपके कंट्रोल में या मेरे कंट्रोल में नहीं है। ये दोनों चीज़ कैनेडियन हाई कमीशंस किसके कंट्रोल में है? कैनेडियन हाई कमीशंस और आप जिस स्टेट में रहते हो उस स्टेट की गवर्नमेंट, ये दोनों के बीच की बात है ये। क्यों भैया? आप बोलते हो स्टेट की गवर्नमेंट का उसमें क्या रोल रहेगा, मैं आपको समझाता हूं। Biometric और मेडिकल टेस्ट उसी स्टेट में हो जाए जहां पर लॉकडाउन नहीं है। जैसे अभी दिल्ली में लॉकडाउन है, महाराष्ट्र में बहुत से सिटीज़ में लॉकडाउन है, साउथ में एक दो स्टेट्स में लॉकडाउन है, तो उनकी गवर्नमेंट वो परमिशन नहीं देती है क्योंकि वहाँ पर लॉकडाउन के अंदर सिर्फ जो नेसेसरी चीज़ होती है उसको ही अलाउ किया जाता है। तो ये लॉकडाउन के हिसाब से ये पूरा मेडिकल टेस्ट और Biometric बहुत से जगह पर बंद है। और मेडिकल टेस्ट ये हाई कमीशन ने बंद किया है। क्यों बंद किया? क्योंकि हाई कमीशन को ऐसा लगता है कि अभी जो इंडिया में ये पेंडेमिक चल रहा है उसकी सेकंड वेव जो बहुत ही खतरनाक है, लेकिन आजकल केसेस कम होना स्टार्ट हुए हैं और शायद आगे जाके हम भगवान को यही प्रार्थना करेंगे, गॉड को, खुदा को, कि भी और केसेस उसमें कम हो जाए, पहले की तरह भारत पूरा चलना दौड़ना चालू कर दे, भारत के सारे युवा बच्चे अपनी पढ़ाई पर जोर शोर से लगे। क्यों? क्योंकि पढ़ाई ही एक चीज़ है जो आपको आगे ले जाएगी। पढ़ाई ही एक चीज़ है, चाहे वो पढ़ाई आप इंडिया में करो या कनाडा, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, लेकिन पढ़ाई करना ज़रूरी है। ठीक है, तो जैसे जैसे ये स्थिति में परिवर्तन होगा, स्थिति चेंज होगी, स्थिति अपनी अच्छी होगी, बेटर, तो हाई कमीशन उस डॉक्टरों को बोलेगी कि ठीक है अभी आप रिलैक्स हो, तो अभी आप मेडिकल स्टार्ट कर दो। तो अभी उन्होंने ऐसा सोचा है हाई कमीशन ने कि इंडिया में अभी डॉक्टरों की बहुत ही ज़रूरत है, तो हमारे यहाँ जो डॉक्टर ब्लॉक है, जो मेडिकल वगैरह के काम करते होंगे कनाडा का, उनकी ज़रूरत देश में ज़्यादा है। ये अच्छा सोच के उन्होंने अपने डॉक्टरों को बोला है कि अभी आप मेडिकल का काम बंद कीजिए और अपना पूरा फोकस आप Canada, Indian people, Indian society, Indian community के पीछे लगाइए। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ जो पेंडिंग है उनको भी ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जी हाँ, लेकिन आपको ये सब चीज़ के साथ में ये चीज़ रेडी करके रखनी है। क्या रेडी करके रखना है? जैसे आपके सारे वीज़ा फाइल के डॉक्यूमेंट्स, आपका फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स अगर आप नॉन एसडीएस में जा रहे हो तो, फिर आपका फी रिसिप्ट्स, आपका जीआईसी सर्टिफिकेट्स, आपका फोटोग्राफ्स जो डिजिटल फोटोग्राफ्स लगता है वीज़ा की फाइल में वो, आपके फॉर्म्स फिलअप, आपका एसओपी एंड और जो भी आपको एजेंट बोलता है आपका कि ये सारी चीज़ वीज़ा में लगेगी, वो सारी चीज़ अभी आप इकट्ठा कर सकते हो। क्यों? क्योंकि उन सारी चीज़ों को इकट्ठा करने के लिए आपको ये दोनों की ज़रूरत नहीं है। तो ये प्रिपेयर करके रखिए आप। जैसे ये दोनों चीज़ होगी आप तुरंत अपनी फाइल पुटअप कर सकते हो। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ खुलेगी। और अभी सितंबर के लिए अगर आप सोच रहे हो, सितंबर 21 की बात कर रहे हैं हम, अगर सितंबर 21 के लिए अगर आप सोच रहे हो तो बहुत टाइम है, तब तक आप मानिए होपफुली हम भी पॉजिटिव है, आप भी पॉजिटिव रहिए, तो ये दोनों चीज़ आपकी खुल जाएगी। लेकिन उस टाइम पर आपको इसके लिए भागना नहीं है।
नहीं इसके लिए भागना है, ठीक है। अगर ये पैरामीटर में आप फिट हो रहे हो तभी आप इसके लिए दौड़िए, आप समझ गए ना। अगर इसमें से कोई पैरामीटर आपका बाकी है तो इसके लिए दौड़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जैसे आपका इंडिया में एग्जाम्स बाकी है, अगर आप ट्वेल्थ के बाद जा रहे हो तो अभी से आपको ये सारी चीज नहीं अरेंज करनी है, इसके लिए हम आगे का स्लाइड आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो अगर आप इसमें से बाकी, अगर आपकी एग्जाम हो गई हो, हो चुकी है लेकिन आपका मार्कशीट्स नहीं आया, सर्टिफिकेट्स नहीं आया यूनिवर्सिटी में से, तो शायद आपका सितंबर 21 नहीं होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज अगर आपके पास खत्म है तो इसके लिए दौड़िए। और हाँ, लास्ट में ये सजेशन जरूर रहेगा वैक्सीनेशन का। वैक्सीनेशन साथ में लीजिए, वैक्सीन के दोनों डोज लीजिए, और जैसे मैंने आगे वीडियो में भी बताया कि कौन सा वैलिड वैक्सीन है तो उसके लिए आप वीडियो देख सकते हो। तो इन सारे ऑप्शंस के लिए हमने उन स्टूडेंट्स को दिया है 80% आपके चांसेस है कि आप सितंबर 21 कनाडा जा सकते हो। ओके दोस्तों, चलिए आगे के स्लाइड में पहुंचते हैं कि आपको वरीड होना है इन, अगर ये चीज़ पेंडिंग है तो आपको वरी होना है या फिर आप Jan-22 करें, ठीक है। जैसे वहाँ पर हमने ख़त्म लिस्ट बताया था आपको पूरा कि कौन से लोग जा सकते हैं या किन कौन से स्टूडेंट्स को सितंबर 21 हो सकता है, कौन से स्टूडेंट को Jan-22 करना चाहिए, तो ये आपको ज़्यादा क्लियर इन्फॉर्मेशन देगा। अगर दोस्तों आपका medical test pending है, देखिएगा medical test वैसे सबका पेंडिंग है, बहुत से बच्चों का, Biometric, ये दोनों चीज़ जो है ना वो बहुत से बच्चों को पेंडिंग है। इसके लिए हमने आगे बताया था आपको वीडियो में कि अगर सिर्फ यही दोनों चीज़ पेंडिंग है तो आप टेंशन मत कीजिएगा, 80% आपके चांसेस है सितंबर 21 में जाने के लिए, ठीक है, ये दोनों। लेकिन उसके साथ साथ, जी हाँ दोस्तों, ये दोनों के साथ अगर आपका मार्कशीट्स कोई पेंडिंग है, आपका डिग्री सर्टिफिकेट्स नहीं आया है, या फिर आपका इंडिया में एग्जाम्स पेंडिंग है, जी हाँ, ये इसके साथ में ये चीज में से भी कुछ पेंडिंग है, या फिर आपका अनकंडीशनल एलओए, मैंने आगे भी बताया कंडीशनल एलओए क्या होता है, अनकंडीशनल एलओए क्या होता है। आपका अनकंडीशनल एलओए बाकी है, अगर आपका आपने कोई फीस पेमेंट भरी है और ये फी पेमेंट्स का रिसिप्ट्स बाकी है, ठीक है, और ये खास ध्यान में रखिएगा, अगर आप फीस पेड कर रहे हो सितंबर 21 के लिए, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट का पैसा, बहुत से स्टूडेंट्स का चीज़, क्योंकि बहुत अनसर्टनिटी पुलिस है, आपका पैसा बिगड़ सकता है, इसके लिए एक और हमने एक वीडियो बनाया। जी हाँ दोस्तों, तकरीबन 4 से 5 लाख रुपीस आपके डूब सकते हैं या फिर रिफंड नहीं हो सकेंगे। क्यों नहीं रिफंड हो सकेंगे, उसके लिए हमने एक अलग सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप वो जरूर देखिएगा। तो अगर ये सितंबर 21 के लिए जा रहे हो तो अगर आपके पास ऑफर लेटर अनकंडीशनली है, आपने फीस नहीं पे किया है, तो भरने से पहले अपनी ऑफर लेटर के अंदर Deadline जरूर देखिएगा।
अगर आपके ऑफर लेटर में Deadline पास हो चुकी होगी और अगर आप फी भरेंगे, आपको फी वापस दी, कर दी जाएगी और वो भी एडमिनिस्ट्रेशन चार्जेस काटने के बाद वापस मिलेगी। अगर आपके अंदर कॉलेज में से मेल आया है कि आपका कोर्स हमने सितंबर 21 के लिए सस्पेंड कर दिया है, प्लीज़ फी मत भरिएगा। अगर वो मेल आपने रीड नहीं किया या फिर आपके एजेंट ने रीड नहीं किया और आपको फी पेड कर दी, तो भी फी आपकी वापस आएगी, वो भी एडमिनिस्ट्रेशन चार्जेस कटने के बाद, और वापस तुरंत नहीं आएगी। फीस वापस आने के लिए तकरीबन दो या ढाई महीना लगता है। तब तक आप दूसरी कॉलेज में फ़ी भी पे नहीं कर सकते अगर आपके पास पैसा नहीं है तो। तो ये खास ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अगर ये सारी चीज़ आपके पास पेंडिंग है भैया, तो हमारा सजेशन रहेगा कि आप सितंबर 21 की जगह पर Jan-22 कर दीजिए, ठीक है, कि ये सेफर साइड रहेगा, क्योंकि आपको नहीं मालूम है कि आपकी एग्जाम्स कब होगी, उसकी मार्कशीट्स कब आएगी, ठीक है। और Jan-22, आप बोलेंगे Jan-22 में तभी तो छः महीने बाकी है, कॉलेज ने एडमिशन स्टार्ट किया, यूनिवर्सिटी ने किया। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, तकरीबन हर एक कॉलेज यूनिवर्सिटी ने Jan-22 के लिए एडमिशन स्टार्ट कर दिया है। अगर वो भी लिस्ट चाहिए आपको तो आप हमारी CareImmigration की टीम को कांटेक्ट कर सकते हो, ये टीम आपको ज़्यादा इंफॉर्मेशन देगी उसके लिए, ठीक है। तो हमारा एडवाइस क्या रहेगा, चलो फिर भी आपको लगता है कि नहीं भैया हमारी एग्ज़ाम्स जून में हो रही है या मई में हो रही है, तकरीबन जून जुलाई तक हमारा मार्कशीट या सर्टिफिकेट्स आ जाएगा, जी हाँ, तो भी, भी आप सितंबर कर सकते हो। लेकिन हमारी एडवाइस क्या रहेगी कि आप रेगुलर अपडेट चेक कीजिए कैनेडियन गवर्नमेंट साइट पे। जी हाँ दोस्तों, मैं और मेरे साथ बहुत से यूट्यूब वाले ये चैनल्स बनाते, वीज़ा कंसल्टेंट बनाते, कई तो स्टूडेंट्स लोग भी बनाते, लेकिन हमारी सारी इंफॉर्मेशंस को ऑथोराइज मत समझिए, आपको ऑथोराइज इंफॉर्मेशन मिलेगी सिर्फ यहीं से। यही गवर्नमेंट ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, इस पर ही जाके आपको लेटेस्ट इंफॉर्मेशन चेक करनी रहेगी। तो ये, और मैंने आगे भी बताया है कि www.canada.ca है, ठीक है, canada.com नहीं है, canada.ca, इसका खास ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर आप canada.com करते हो तो ये अलग हो जाएगी वेबसाइट, वो गवर्नमेंट नहीं है, यही गवर्नमेंट है। तो आप गवर्नमेंट रेगुलर साइट चेक कीजिए, फिर आप अपनी Deadline, जी हाँ, फी पेड करने के बावजूद भी आप अपनी Deadline चेक कीजिएगा कि आप कौन सी Deadline तक आपकी कॉलेज या यूनिवर्सिटी को डिफर रिक्वेस्ट कर सकते हैं।
ठीक है। साथ में आपकी कॉलेज या वेबसाइट को भी आप रेगुलर अपडेट कीजिएगा, वहाँ पे भी वो लोग कोविड नाइन्टीन का रेगुलर अपडेट देते हैं। सितंबर 21 में क्या होगा उसकी रिफंड पॉलिसी भी वो लिबरल करते हैं, तो वो भी आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। साथ में आप अपने ईमेल ज़रूर चेक कीजिए। जी हाँ दोस्तों, यही बहुत से स्टूडेंट्स या पेरेंट्स गलती करते हैं या एजेंट लोग भी कि वो ईमेल चेक नहीं करते। कॉलेज अपनी हर एक इन्फॉर्मेशन आपको मेल के थ्रू पहुंचाती है टाइम सर, और उसमें तो समझता हूँ टाइम से पहले पहुंचाती है, लेकिन शायद वो ईमेल आप, आपका इनबॉक्स में रहा होगा या फिर स्पैम में चला गया था, लेकिन हम चेक के, हम चेक करने की वो मतलब वो ही नहीं समझते कि ज़रूरी है कि नहीं है भैया, ठीक है। तो ईमेल ज़रूर चेक कीजिए, एजेंट को भी आप अपने अलर्ट पे रखिए। जी हाँ, अगर आप इसमें सब पेंडिंग है और फिर भी आप सितंबर 21 के लिए जाना चाहते हो और साथ में आप ऐसा, आप ऐसा चाहते हो कि आपके 4 से 5 लाख रुपीस नहीं डूबे, है ना, तो ये हमारा एडवाइस रहेगा। अगर ये एडवाइस फॉलो करेंगे तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, नहीं आपके 4 से 5 लाख रुपीस डूबेंगे। और टाइम सर आप अगर सितंबर 21 में नहीं जा सके तो आपका Jan-22 फॉलो हो जाएगा, डिफर हो जाएगा, ठीक है। और सजेशन साथ में ये तो रहेगा हमारा, वैक्सीनेशंस 1 से 2 डोज जो है कंपलसरी वो ज़रूर लीजिए। और ये, ये पूरा इंफॉर्मेशन को ये अगर आप इनमें से है, अगर आप इनमें से है तो हम भी अभी आशा बिल्कुल नहीं हमने लीव की है, हमको भी ऐसा पॉजिटिव माइंड है कि अभी भी हो सकता है सितंबर 21, तो उन स्टूडेंट्स को हम 50% हैप्पी दिए हैं। जी हाँ, तो ये आप खास में ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, अगर ये आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है वीडियो तो आप अपना किसी दोस्त, रिश्तेदार या फ्रेंड सर्कल में जो आपको सुनने में आए कि बच्चा या स्टूडेंट्स कनाडा जा रहे हैं तो आप उनको फॉरवर्ड कीजिए। और अगर आपने अभी तक ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। ये हमारा एड्रेस है, अगर आप गुजरात में से हो, ठीक है दोस्तों, तो ये अहमदाबाद हमारा लोकेशन से, आप वहाँ पे आके मेरे को मिल सकते हो, हमारा ये नंबर रहेगा। अगर आप नॉर्थ साइड गुजरात से हो तो मेहसाणा ये हमारा ऑफिस है, ये उसका नंबर है, आप वहाँ पे भी कम्युनिकेट कर सकते हो। ये हमारा कलोल ब्रांच, हमारा कलोल में भी ब्रांच है, ये उसका एड्रेस है, ये उसका नंबर है। जैसे मैंने पहले भी बताया, तकरीबन 14 साल से हम इस फील्ड में हैं। सो 2007 से लेके हम कैनेडियन एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस और हाई कमीशंस और गवर्नमेंट और कनाडा का पूरा प्रोसेस हम फॉलोअप्स करते हैं, ठीक है। ये 24 प्लस अवार्ड्स एंड अचीवमेंट्स हैं, ये हमारी टीम ने चेंज कर दिया, अच्छा लगा, पहले वो 21 करते थे, अभी उन्होंने 24 कर दिया। तो ये अगर आप देखना चाहते हो तो आप हमारी हमारी किसी भी ब्रांच में जाके वो देख सकते हो। अ, अगर आप गुजरात में से नहीं हो फिर भी आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आप हमें से जुड़ना चाहते हो, हमसे फ्री एडवाइस लेना चाहते हो आपकी स्टडी के बारे में कनाडा की, तो आप कौन से और माध्यम से हमसे जुड़ सकते हो उसकी इंफॉर्मेशन देते हैं हम आपको।
ओके, ठीक है दोस्तों, तो जैसे हम इस इस पर मेरे को आप देख रहे हो, हमारा ये यूट्यूब चैनल है, 700 प्लस हमारे वीडियोस है, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में ये हमारा Facebook पेज है Canada_Student_Visa, उसको आप फॉलो कर सकते हो। अगर आपको पीआर रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए, जी हाँ, कनाडा सिर्फ पीआर में इंटरेस्टेड है आप, तो Carevisa इस पेज को भी आप फॉलो कर सकते हो। ये इंस्टा हमारा अकाउंट है, ये हमारा लिंक्डइन अकाउंट है, या आप फिर हमें ट्विटर पे केयर इमी, ठीक है, ये हमारा ट्विटर हैंडल है, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल, उससे भी उस पर भी आप हमको ट्वीट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि सारी इन्फॉर्मेशन आपको व्हाट्सएप पे दी जाए, तुरंत दी जाए, वीडियो बनने से पहले ही आपको दी जाए, तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, उस पर आप अपना सिर्फ नाम लिख के हमको भेज दीजिए, हम आपको ब्रॉडकास्ट लिस्ट के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशंस देते रहेंगे। तो ऐसे ही और मज़ेदार वीडियो, इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को लगातार देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।